नमस्कार, आज हम 29 जून 2020 के current affairs डिस्कस करेंगे और हमारा पहला प्रश्न है, कौन सा राज्य गोधन न्याय योजना शुरू करने वाला पहला राज्य बन जाएगा? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ देश का पहला ऐसा राज्य होगा जो गोधन न्याय योजना शुरू करने वाला पहला राज्य होगा। इसके अंदर एनिमल हस्बेंड्री को प्रमोट किया जाएगा। इस स्कीम के अंतर्गत जो काउडंग्स होती हैं, जिन्हें हम आम भाषा में गोबर बोलते हैं, वह फार्मर से खरीदा जाएगा फिक्स्ड प्राइस पर और फिर उसको कन्वर्ट कर दिया जाएगा वर्मी कंपोस्ट फर्टिलाइजर में और इस फर्टिलाइजर को कोऑपरेटिव सोसाइटी के द्वारा मार्केट में बेचा जाएगा, जो कि forest department, agriculture, horticulture, urban administration department के द्वारा इसको बेचा जाएगा ताकि फर्टिलाइजर की जो डिमांड है उसे पूरा किया जा सके। इस स्कीम को 20 जुलाई 2020 को स्टार्ट किया जाएगा। अगला क्वेश्चन, कौन सा देश फीफा महिला विश्व कप मतलब फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 की मेजबानी करेगा? इसका सही आंसर है option D both A and B, मतलब न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया दोनों मिलकर फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 को होस्ट करेंगे। और यह उन्होंने अनाउंसमेंट की है वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा। और यह पहली बार जब फर्स्ट पहला वुमेन्स वर्ल्ड कप होस्टेड किया जा रहा है एशिया पैसिफिक रीजन में। और 2022 का मेंस वर्ल्ड कप जो कि कतर में होगा और फीफा का जो हेडक्वार्टर है वह स्विट्ज़रलैंड की एक सिटी जुरिच के अंदर है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस मंत्रालय के अंतर्गत राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद की 49वीं गवर्निंग काउंसिल की बैठक हुई है? इंग्लिश में भी आप देख सकते हैं forty ninth governing council of the national productivity council, जो कि किसके किस मिनिस्ट्री के द्वारा की गई है? इसका सही आंसर है ministry of commerce and industry. अभी हाल ही में आप देख सकते हैं कि forty ninth governing council meeting हुई है, मीटिंग हुई है नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिलिंग की, जिसके चेयरमैनशिप किसने की है? Commerce and industry minister Piyush Goyal ने। आइए इसके बारे में जानते हैं एनपीसी के बारे में। नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिलिंग जो कि एक ऑटोनॉमस बॉडी है, जो कि ministry of commerce and industry की department for promotion of industry and internal trade के अंतर्गत आती है। और ऑब्जेक्टिव क्या है इसका एनपीसी का, कि जितनी भी इंडिया के अंदर जितनी भी हमारी नेशनल लेवल की ऑर्गेनाइजेशन है उनमें प्रोडक्टिविटी कल्चर को प्रमोट करना, मतलब जो भी प्रोडक्टिविटी होती है उस कल्चर को प्रमोट करती है। इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1958 में। अगला क्वेश्चन, हाल ही में मैरी जैक्सन समाचारों में है, वह कौन थी? इसका सही आंसर है option A African American female engineer.
ये आप उन्हें देख सकते हैं। वैसे इनकी जो मृत्यु है वह 2005 में हो गई थी, लेकिन अभी यह न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि वॉशिंगटन डीसी में जो नासा का एक जो मतलब हेडक्वार्टर बना है उसका नाम जो है वह इन्हीं के नाम पर रखा जाएगा, मतलब मैरी डब्ल्यू जैक्सन के नाम पर रखा जाएगा, जो कि कौन थी ये याद रखिएगा, ये हमारी फर्स्ट अफ्रीकन सॉरी नासा की यह पहली अफ्रीकन अमेरिकन फीमेल इंजीनियर थी। अगला क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने महापरवाना योजना शुरू की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए महाराष्ट्र। याद भी रखना, महा महा महाराष्ट्र महापरवाना। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने महापरवाना स्कीम लॉन्च की है। इसमें क्या मतलब होगा, इसमें इन्वेस्टमेंट को बूस्ट करने के लिए यह स्कीम स्टार्ट की गई है। कोई भी इंसान मतलब सॉरी कोई भी इन्वेस्टर है, उसकी अगर प्रपोजल है उसका इन्वेस्ट करने का पचास लाख, पचास करोड़ या पचास करोड़ से ज़्यादा, तो उसको कुछ छूट प्रोवाइड की जाएंगी इस स्कीम के अंतर्गत। मेनली इनका पर्पस यही है कि इन्वेस्टमेंट को बूस्ट करना। अगला क्वेश्चन, हाल ही में कोहला हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट समाचारों में है, यह किस जगह पर स्थित है? इसका सही आंसर है option D Pakistan occupied Kashmir. अभी हमने देखा कोहला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो कि कहाँ बन रहा है, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में। इसमें तीन लोगों का एक एग्रीमेंट साइन हुआ है इसके अंदर, जो बोला जा रहा है त्रिपार्टाइट पावर परचेस एग्रीमेंट, जो कि चाइनीज एक कंपनी है China Three Gorges Corporation Pakistan, और जो गवर्नमेंट है आज़ाद कश्मीर की, मतलब जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसके आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट, इन तीनों ने मिलकर चाइना पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने मिलकर इस प्रोजेक्ट पर साइन की है। और यह जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है वह झेलम रिवर पर बनेगा और यह जो प्रोजेक्ट है वह चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर का ही पार्ट है। अगला क्वेश्चन, किस बैंक ने स्वावलंबन स्वावलंबन संकट उत्तरदायी निधि स्थापित की है? आप इसे इंग्लिश में देख सकते हैं, स्वावलंबन क्राइसिस रेस्पॉन्सिव फंड। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, सिडबी ने स्टार्ट किया है स्वावलंबन क्राइसिस रेस्पॉन्सिव फंड। अब इसे समझने से पहले पहले हम जानते हैं T R E D S क्या होता है, जो कि आप देख सकते हैं trade receivable receivable discounting system platform. इसमें क्या होता है, अगर कोई बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है और कोई छोटी ऑर्गेनाइजेशन, मतलब दो कंपनी है, बड़ी कंपनी ठीक है और एक स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज की कोई छोटी सी कंपनी। अब ये बड़ी कंपनी ने इस छोटी कंपनी से क्या किया, कुछ भी रॉ मटेरियल लिया। अब इसके बदले इसने अभी इस कंपनी ने इसको पैसे नहीं दिए और इसने एक इनवॉइस जनरेट करके दे दिया इसको कि एक इनवॉइस कि इतने पैसे हैं मैं आपको स्टेट पे दे दूंगा। लेकिन इस जो स्मॉल बिजनेसमैन है इसको पैसे की ज़रूरत पड़ गई, शॉर्ट टर्म के लिए इसे पैसे की नीड है।
अब इसने तो इनवॉइस दे रखा है जब भी मतलब जो डेट डिसाइड करके कि इस डेट को दे देंगे, तो ये क्या करेगा, जो एमएसएमई है वह किसी भी बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट जिसमें जो भी ये कंपनी लिस्टेड है, ये सारी लिस्टेड कंपनी होंगी, ठीक है, इस कंपनी के पास जाएगा, बैंक के पास, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन एनबीएफसी के पास जाएगा और इस इनवॉइस को देकर एक शॉर्ट टर्म फाइनेंस ले लेगा। अगर बैंक को इसमें ये फ़ायदा होगा कि जितने में इन्होंने सपोज जितने में इनवॉइस होगा उसे कम रेट पर ये इसको पैसा देंगे, जैसे कि सौ रुपये का इनवॉइस है ये, तो ये बैंक इसको नाइन्टी सेवन रुपीज़ दे देगी। बैंक को ये फ़ायदा होगा जब ये लेने आएगा तो उसको इंटरेस्ट मिल ही जाएगा, और अगर ये इन केस पैसा नहीं लेके इनवॉइस नहीं लेता तो यह इस कंपनी से ही जाके सीधे सौ रुपये ले लेगा, क्योंकि ये सौ रुपये का इनवॉइस है। तो ये होता है ट्रेड रिसीवेबल डिस्काउंटिंग सिस्टम, ठीक है। अब इसमें क्या हुआ है, अभी हाल ही में SIDBI small industries development bank of India ने इन्फॉर्म किया है कि इस स्कीम के द्वारा जो स्वावलंबन क्राइसिस रेस्पॉन्सिव फंड, जो कि एक ओपन एंडेड फंड है, इसमें जितने भी एमएसएमई हैं वह फ्री में ही इस प्लेटफॉर्म पर जुड़ सकती हैं। पहले क्या होता था, एमएसएमई को इस पर जुड़ने के लिए पाँच हज़ार से दस हज़ार रुपये रजिस्ट्रेशन फ़ीस देनी पड़ती थी इस प्लेटफॉर्म पर आने के लिए। अब ये सर्विस जो है उनके लिए ये फ्री वो जा सकते हैं इस प्लेटफॉर्म पर, और वो आपको पूरा प्रोसेस समझाई दिया है और यह न्यूज़ में इसीलिए है। अगला क्वेश्चन, किस दिन को सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 29 जून। 29 जून को सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है और इस बार की थीम है, थीम है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 3 और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 5। अब जानते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 3 के अंदर क्या है। इसके अंदर है कि आप हेल्दी लाइफ जियो, मतलब ensure healthy life and promote well being for all, for all at all ages. और दूसरा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 5, इसमें क्या है, जेंडर इक्वालिटी को अचीव करना और वुमेन्स और गर्ल्स को एम्पावर करना। और यह जो दिन है वह प्रोफेसर पीसी महालनो, महालनोबिस के बर्थ एनिवर्सरी पर मनाया जाता है। और 2019 में इन्हीं के नाम पर एक अवार्ड भी स्टार्ट किया गया था, जो कि जितने भी स्टेट गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन या सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑफिशियल statics होंगे जिन्होंने अच्छा कंट्रीब्यूशन दिया होगा इस फील्ड में, उनको यह अवार्ड दिया जाता है। और कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था, कौन सा संस्थान जर्मनी में अपने समकक्षों के साथ मिलकर हरित ऊर्जा समाधान के लिए नई सामग्री विकसित कर रहा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी आईआईटी मद्रास।
और आप सभी के लिए एक रिवीजन क्वेश्चन, किस मंत्रालय ने उत्पाद अनुप्रयोग और विकास केंद्र का उद्घाटन किया है? मतलब product application and development centre किस मिनिस्ट्री के द्वारा इनोग्रेट इनोग्रेट किया गया है? आप इसका आंसर प्लीज़ कमेंट बॉक्स में दीजिए। और अब हम 28 जून का रिवीजन करते हैं, जिसमें हमारा पहला प्रश्न है, ministry of health and family welfare has launched Nasha Mukt Bharat plan. इसका आंसर ये गलत है, क्योंकि यह किसने स्टार्ट किया था? ये स्टार्ट किया था social justice and empowerment ministry के द्वारा। अगला question, Sankalp Parv campaign is related to skill development. यह स्किल डेवलपमेंट से रिलेटेड नहीं है, ये ट्री ट्री प्लांटेशन से रिलेटेड है। संकल्प पर्व के अंदर पेड़ लगाए जाएंगे। अगला question, W W F has released first global report on the illegal wild life trade. इसका भी आंसर गलत है, क्योंकि यह रिलीज किसने की है? F A T F, financial action task force. अगला question, Gujarat has launched at one click initiative. ये बिल्कुल ठीक है। और इसी के साथ आज का current affairs यहीं समाप्त होता है। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.